बीते एपिसोड Anupama में दिखाया गया कि अनुज छोटी और माया के साथ पिकनिक पर एंजॉय करता है। वहीं शाह हाउस में सबके साथ होकर भी anupama का दिल उन दोनों में ही लगा रहता है। वह अनुज से बात भी करती है, लेकिन छोटी गेम के चक्कर में उसे बात नहीं करने देती और यह बात anupama को पसंद नहीं आती। anupama में माया अनुज को इमोशनल ब्लैकमेल करती है। वो उससे कपाड़िया हाउस में एक महीना और रहने की गुजारिश करती है। माया अनुज से कहती है कि यह एक महीना किसी का भी आखिरी हो सकता है, इसलिए मैं तुमसे यह मोहलत मांग रही हूँ। माया की बातें सुनने के बाद अनुज भी उसे वहां एक महीने और रहने की इजाजत दे देता है। anupama में दिखाया जाएगा कि माया anupama के खिलाफ अनुज के कान भरने की कोशिश करेगी। वो कहेगी कि anupama को भी यहाँ होना चाहिए था, लेकिन उसके भी तीन बच्चे हैं। अनुज पहले तो anupama की माया के सामने तारीफ करेगा, लेकिन बाद में बोल पड़ेगा कि मैंने anupama की स्थिति देखकर उससे शादी की थी। पहले केवल मैं था, लेकिन अब मेरे साथ मेरी बेटी भी है। अनुज के मन की भड़ास देखकर माया मन ही मन खुश हो जाएगी। वहीं जब anupama अनुज के पास फोन करेगी तो माया फोन काटकर उसे छुपा देगी। सीरियल में आपको देखने को मिलेगा जब वनराज anupama को अकेला देखकर उससे बात करने की कोशिश करेगा। वो उससे बताएगा कि वह अभी भी पिछले दिनों को याद करता है, क्योंकि उसके शाह परिवार में आने से घर की रौनक बढ़ जाती है। वनराज बातों बातों में ही बोल पड़ेगा, मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि काश वह पुराने दिन वापस आ जाएं। वनराज की यह बात anupama को गुस्सा दिलाती है और वो उसे मुंह बंद रखने को कहती है। anupama में दिखाया जाएगा कि माया अनुज के साथ वॉक पर जाएगी, लेकिन वहां उसे संपत दिख जाएगा। उसे देखते ही माया डर जाएगी।